Hello student, welcome back to my YouTube channel knowledge point PCM. Student, आज के इस वीडियो में हम आप सभी को कक्षा दस का गणित का अध्याय एक वास्तविक संख्या का प्रश्नावली 1.1 पढ़ाने वाले हैं। तो अगर आप लोग चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इससे क्या है कि वीडियो अपलोड करने के बाद आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। और स्टूडेंट, एक बार हम आप सभी को ज़रूरी बात बता दें कि इस चैनल पर आप सभी को केवल Chitra Prakashan का मैथ पढ़ाया जाता है। तो Chitra Prakashan के मैथ जितने भी बच्चे पढ़ने वाले हैं वो बच्चे सभी लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि पूरे पूरे चैप्टर पूरे प्रश्नावली की वीडियो इस चैनल पर आपको मिलता रहेगा। तो इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मैथ की बेहतरीन तैयारी करना है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। और एक बार आप लोग ज़रूर कमेंट कर देना कि सर हमारे ज़िले में, हमारे एरिया में Chitra Prakashan Math चलता है, ताकि हमें भी पता चल सके हमारे चैनल से किस किस ज़िला के बच्चे Chitra Prakashan का मैथ पढ़ने के लिए जुड़े हुए हैं। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट, आप लोग देखिएगा प्रश्नावली 1.1 का पहला क्वेश्चन आपके सामने आपके स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसमें कहा है, दर्शाइए कि कोई धनात्मक विषम पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री या सिक्स क्यू प्लस पाँच के रूप का होता है, जहां क्यू कोई पूर्णांक है। ये चीज़ आपको सिद्ध करना है। तो देखिए स्टूडेंट, मैं आप सभी को एक ज़रूरी बात बता देते हैं कि अगर आप सभी को यह प्रश्नावली पढ़ना है तो इस प्रश्नावली में केवल आपको एक फार्मूला दिमाग में बैठा लेना है, उसी फार्मूले पर सारा काम, सारा क्वेश्चन को हल करना है, ठीक है। तो वो फार्मूला स्टूडेंट एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। ये फार्मूला है आपका यूक्लिड विभाजन प्रमेय का, जो कि भाज्य बराबर होता है भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल होता है, ठीक। और इसको अगर प्रतीक के रूप में लिखते हैं तो ये बराबर बी क्यू प्लस आर होता है, जहां ये भाज्य होता है, बी भाजक होता है, क्यू भागफल और शेषफल आर होता है। इसी फार्मूले पर सारा क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। बस इस फार्मूले को आप केवल दिमाग में बैठा लेना, इसी फार्मूले पे आपको सारा काम करना है। तो फार्मूला तो देखकर आपको याद हो चुका होगा। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन पे। तो देखिए इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करोगे आप। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको क्या करना है, तो यहाँ पर सीधा सा काम आपको वही करना है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र लगा देना है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। तो स्टूडेंट आपको पता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र अभी हमने आपको जस्ट बताया है, क्या होता है, भाज्य बराबर भाजक गुणे भागफल प्लस शेषफल होता है।
ये फार्मूला अभी हमने आपको जस्ट बताया है। अब आपको क्या करना है, सारा काम इसी पे करना है और इसको हम प्रतीक के रूप में लिखना चाहते हैं तो ऐसा लिख सकते हैं, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, यही चीज़ ये लिखा हुआ है, ठीक। जहाँ ये भाज्य है, बी आपका भाजक है और आपका क्यू आपका भागफल है और आर आपका शेषफल है। अब देखो आगे आपको क्या करना है। अब आपको ये फार्मूला तो लगाना है, लेकिन यहाँ पर आगे आपको कैसे इसे सॉल्व करना है इस चीज़ को समझना है। तो देखिए यहाँ पर देखिए जो बी की जगह पे लिखा है तो यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग आपको चलना पड़ेगा। जैसे यहाँ पर देखिए six Q plus three, six Q plus five, six Q plus one, ये चीज़ आपका जो दिया गया है तो यहाँ पर बी का जो मान होगा वो इससे अधिक नहीं लिया जा सकता है। यानी कि अगर हम इसको समीकरण एक बनाकर छोड़ देते हैं तो बी बराबर हमारा छः हो जाएगा और, और ये जो आर का मान है आपका ये बी वाले वैल्यू से हमेशा छोटा होना चाहिए, ठीक। तो यानी बी वाले वैल्यू से हमेशा छोटा होना चाहिए, तो हम इसके स्थान पे क्या कौन कौन सी वैल्यू ले सकते हैं, तो आर बराबर हम जीरो ले सकते हैं, एक लिख सकते हैं, दो लिख सकते हैं, तीन ले सकते हैं, चार लिख सकते हैं, पाँच ले सकते हैं, ठीक। यानी छः नहीं ले सकते हैं क्योंकि आर का मान जो है, शेषफल जो है वो आपका बी वाले से छोटा होना चाहिए, यानी भाजक से सदैव छोटा होना चाहिए। इस बात को आप दिमाग में बैठा लेना। अब आपको क्या करना है, यही सारा मान आपको इस समीकरण एक में रखना है और रखने के बाद ही आपको ये चीज़ सिद्ध हो पाएगा कि जो है कोई भी धनात्मक विषम पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस वन या फिर सिक्स क्यू प्लस थ्री या फिर सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का हो सकता है या नहीं हो सकता है, ठीक। तो देखना आप लोग क्या करते हैं, अब हम लोग यहाँ पर लेते हैं समीकरण, समीकरण एक में, समीकरण एक में क्या करोगे आप, ये जीरो, पहले आर बराबर जीरो रखोगे, ठीक। पहले, पहला, पहला चरण है ये आपका, ठीक है। देखो आप लोग क्या करोगे, आर बराबर जीरो व बी बराबर, बी बराबर कितना निर्धारित हो चुका है, छः, बी बराबर सिक्स रखने पर या लेने पर लिख सकते हो, ऐसा भी आप लिख सकते हो, ठीक। तो देखो अब आप क्या करोगे, तो ए बराबर यहाँ पर देखो बी के स्थान पे अगर आप छः रखते हो तो सिक्स क्यू प्लस आर के स्थान पे अगर आप जीरो रखते हो तो यहाँ पर आपको जीरो मिलेगा और जीरो का महत्व कुछ भी नहीं होता, तो यानी कि ये आपको सिक्स क्यू केवल मिलेगा। तो इस प्रकार से वैल्यू आपने रखा तो रखते जाएंगे, अभी आपको जो चीज़ सिद्ध करना है वो चीज़ अभी आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पर सिक्स क्यू अगर आप देखना चाहेंगे तो सिक्स क्यू आपका एक क्या हो जाता है, समपूर्णांक हो जाता है। तो आप लोग कहेंगे कि ये समपूर्णांक कैसे होगा, अगर भाई दो का भाग जा रहा है तो जान लीजिए कि वो समपूर्णांक है, और जिसमें दो का भाग अगर नहीं जा रहा है तो वो मान लीजिए कि वो विषम पूर्णांक है। तो यहाँ पर सिक्स क्यू तो आपका समपूर्णांक मिल रहा है। अब हम दूसरा शर्त लेते हैं, अब की बार क्या करते हैं, आर बराबर एक लेते हैं, ठीक।
और आर बराबर एक व बी बराबर छः लेते हैं, ठीक। तो बी बराबर भी हमने छः ले लिया है, यहाँ पर रख लेते हैं उसी समीकरण में रखने पर। ये आपका दूसरा शर्त मान के चलिएगा, ठीक। और ये आपका जो फर्स्ट शर्त था, ठीक। तो दिमाग में इसको रखना आप सभी लोग, ठीक है। <clears throat> अब समीकरण उसी में रखते हैं हम लोग। तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, ये बराबर सिक्स क्यू प्लस वन मिलेगा, ठीक। अब देखो इसमें क्या दो का भाग जा रहा है, तो इसमें बिल्कुल दो का भाग नहीं जा रहा है, तो ये आपका कौन सा पूर्णांक हो जाएगा, ये आपका विषम पूर्णांक हो जाएगा, ठीक। इसी प्रकार देखिए स्टूडेंट, अगली वैल्यू हम रखते हैं ये बराबर, अब की बार हम क्या कर देते हैं, <clears throat> ये बराबर आर का मान दो लेते हैं, ठीक। अभी तक हमने एक लिया था तो यहाँ पर हमें हो जाएगा, और बी का मान हमेशा वही रहेगा, तो सिक्स क्यू प्लस टू हो जाएगा। तो देखो क्या इसमें दो का भाग जा रहा है, तो जी हाँ, दो का भाग इसमें भी चला जा रहा है, दो का भाग इसमें भी चला जा रहा है, तो ये आपका धनात्मक समपूर्णांक हो जाएगा, ठीक। अब अब की बार हम लेते हैं तीन, आर की जगह पे क्या लेते हैं, तीन लेते हैं, ठीक। देखो यहाँ पर लिखते रहो, ये आपने आर बराबर एक लिखा था और यहाँ पर आपने आर बराबर दो लिया था। अब की बार आर बराबर कितना ले रहे हैं, तीन ले रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पर सिक्स क्यू प्लस थ्री मिलेगा आपको। इसी प्रकार अब की बार आर बराबर चार ले लीजिए, तो यहाँ पर सिक्स क्यू प्लस चार आपको मिलेगा, आर बराबर आपकी आपने चार लिया है। इसी प्रकार ए बराबर सिक्स क्यू प्लस पाँच, अब की बार आर बराबर हमने पाँच लिया है। तो अब हमें देखना है कि यहाँ पर हमें कितने समपूर्णांक मिल रहे हैं। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि हमको कित-, कितना धनात्मक समपूर्णांक मिल रहा है और कितना धनात्मक विषम पूर्णांक मिल रहा है। तो देखिए आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान देना आप सभी लोग। <clears throat> देखिए अगर यहाँ पर आप इसको देखते हैं सिक्स क्यू को और सिक्स क्यू प्लस टू को और सिक्स क्यू प्लस फोर को, तो इसमें आपका दो का भाग चला जाता है। तो दो का इसमें आपका दो, दो का भाग जब चला जा रहा है तो इसका मतलब कि ये आपका धनात्मक समपूर्णांक हो जाएगा, और जिसमें दो का भाग नहीं जा रहा है वो धनात्मक विषम पूर्णांक हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लिखेंगे क्या, <clears throat> यहाँ six Q comma six Q plus two comma six Q plus four में दो का में दो का भाग हो रहा है, में दो का भाग, या फिर ऐसा भी लिख सकते हैं कि six Q six Q comma six Q plus two six Q plus four दो से क्या है विभाज्य है, ऐसा भी लिख सकते। तो यहाँ पर मैंने वही साफ साफ लिख दिया है कि ये आपका दो से विभाज्य है, लेकिन, लेकिन क्या है, लेकिन जिसमें दो का भाग नहीं हो रहा है वो क्या है, जिसमें दो का भाग नहीं हो रहा है वो क्या है, तो धनात्मक विषम पूर्णांक हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या देखेंगे कि आपका कौन कौन सा धनात्मक विषम पूर्णांक है, six q plus one comma six q plus three comma six q plus पाँच। ये क्या है, ये दो से विभाज्य नहीं है, दो से दो से विभाज्य नहीं है। तो ये क्या है, ये आपका धनात्मक विषम पूर्णांक है, अतः यह धनात्मक विषम पूर्णांक हो है, विषम पूर्णांक है। और ये आपका क्या है, जो दो से विभाज्य है, ये धनात्मक सम पूर्णांक है, ये धनात्मक सम पूर्णांक है। तो यही चीज़ आपको इसमें क्या करना था, सिद्ध करना था। तो जो चीज़ हम लोगों को सिद्ध करना था हम लोगों ने वो चीज़ क्या कर लिया, सिद्ध कर लिया है फाइनली, ठीक है। तो अब आप लोग क्या करेंगे, एक बार इसको स्क्रीनशॉट जरूर ले लेना, और वैसे पढ़ाई कर रहे हैं तो डायरेक्टली आप कॉपी पे नोट करते चलें ताकि भविष्य में आप कभी भी उसको पलट कर देख सकें। तो आपने इस प्रश्न को ठीक से समझ लिए होंगे। हमें जो चीज़ प्रश्न में कह रहा था वो चीज़ हमको मिल रहा है, ठीक है। तो किसी भी पूर्णांक क्यू के लिए हमें six q plus one, six q plus three, six q plus five, ये हमें धनात्मक विषम पूर्णांक प्राप्त हो रहा है। अब हम लोग चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। तो देखिए दूसरा प्रश्न आपसे पूछा गया है कि यदि n कोई धनात्मक पूर्णांक है तो दर्शाइए कि n स्क्वायर माइनस टू दो से विभाज्य है। तो बहुत सिंपल प्रश्न है, तो चलिए हम लोग इसको हल करते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि धनात्मक पूर्णांक क्या होता है। तो देखो धनात्मक पूर्णांक जो होता है आपका वो होता है, क्या होता है धनात्मक पूर्णांक, वो होता है आपका एक दो तीन चार पाँच छः डैश डैश इनफाइनाइट तक आप जहाँ तक जाइएगा वो सभी आपका धनात्मक पूर्णांक ही है। अब देखो इसमें आपको सिद्ध क्या करने के लिए बोला गया है, इसमें आपसे कहा गया है सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है कि एन स्क्वायर माइनस एन आपका जो है ये दो से विभाज्य है कि नहीं, दो से विभाज्य है। यही चीज़ आपको क्या करना है, सिद्ध करना है। अब देखो आपको करना क्या है यहाँ पर, तो जब हम यहाँ पर n की वैल्यू एक दो तीन चार पाँच छः इस प्रकार से रखते जाएंगे और हमें वो दो से डिवाइड हुआ प्राप्त होगा, तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एन स्क्वायर माइनस एन जो है कि क्या है वो दो से विभाज्य है। तो देखिए अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर पहले n बराबर रखते हैं, n बराबर एक रखने पर, ठीक, तो चलिए हम लोग रखते हैं। तो यहाँ पर आपका फार्मूला है, एन का जो मान है इसमें रखते हैं। तो एन बराबर आपने क्या लिया है, एक लिया है, तो इस फार्मूले में रखिए आप लोग इस वैल्यू को। रखने पर यहाँ पर पूरा शब्द लिख लीजिए। अब देखो एन स्क्वायर का मतलब कि यहाँ पर वन का स्क्वायर रखा जाएगा, तो ये वन स्क्वायर माइनस फिर एन के जगह पे वन रखेंगे, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, वन का स्क्वायर वन ही मिलेगा और वन माइनस वन यहाँ पर। तो देखो इसको घटाएंगे तो यहाँ पर आपको जीरो प्राप्त हुआ। तो जीरो दो से विभाज्य है, तो जी हाँ बिल्कुल जीरो आपका दो से विभाज्य है, क्योंकि जीरो आपका क्या है, एक सम संख्या है। तो यहाँ पर लिख देंगे जीरो एक सम संख्या है, सम संख्या है, अतः यह दो से विभाज्य है, दो से विभाज्य है, ठीक। अब देखते हैं हम लोग दूसरी बार n बराबर दो रखते हैं। N बराबर दो रखने पर, ठीक, तो चलिए अब हम लोग n के जगह पे दो रखते हैं। तो n के जगह पे इस वैल्यू को रखते हैं, तो दो का स्क्वायर माइनस फिर n के जगह पे दो रखेंगे, तो यहाँ पर आपको मिलेगा दो दूना चार माइनस दो, और यहाँ पर घटाएंगे तो आपको दो मिलेगा। तो यहाँ पर दो क्या है, दो दो से विभाज्य है, तो यहाँ पर लिख देंगे कि अतः दो दो से क्या है, विभाज्य है, ठीक। इस प्रकार अब की बार हम n बराबर तीन लेते हैं। तो n बराबर तीन रखने पर, तो n बराबर तीन रखते हैं तो तीन का स्क्वायर माइनस तीन बराबर ये हो जाएगा नौ माइनस आपका तीन हो जाएगा, और नौ में से तीन घटाएंगे तो आपका छः आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए छः आपका दो से विभाज्य कि नहीं है, तो यहाँ पर छः भी आपका दो से विभाज्य है, तो यहाँ पर लिखेंगे छः दो से क्या है, विभाज्य है। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, कोई भी वैल्यू अगर लेते हैं n का, इसमें से कोई भी मान रखते हैं तो इसमें से सभी मान रखने पर आपका एन स्क्वायर माइनस एन जो है ये दो से विभाज्य मिलेगा। तो लास्ट में आप लोग क्या लिख दीजिए, अतः, तो लास्ट में आप लिख लीजिए कि अतः किसी भी धनात्मक पूर्णांक के लिए, धनात्मक पूर्णांक के लिए, किसी भी धनात्मक पूर्णांक के लिए एन स्क्वायर माइनस एन क्या है, दो से विभाज्य है, दो से विभाज्य है, ठीक। आप चाहें तो और आगे तक भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन कोई फ़र्क नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर दो तीन वैल्यू रख करके भी आप उसको पता कर सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग इसे भी नोट डाउन कर लेना। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो चलिए अगला प्रश्न देखिए। इस प्रश्न में पूछा गया है कि दर्शाइए कि यदि कोई धनात्मक पूर्णांक सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप का है तो यह सिक्स क्यू प्लस टू के रूप का होगा, जहां क्यू कोई पूर्णांक है, परंतु इसका विलोम सत्य नहीं है, ठीक। देखो इसका मतलब ये कहा है कि ये कोई धनात्मक पूर्णांक है, तो क्या आप इसको इस रूप में सिद्ध कर सकते हो? तो चलिए हम लोग सिद्ध करके देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपका ये कोई धनात्मक पूर्णांक है, धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक आपका जो है वो क्या है, सिक्स क्यू प्लस पाँच है, ठीक। ये धनात्मक पूर्णांक है आपका, और इसको किस रूप में सिद्ध करना है तो उसको हम लिख लेते हैं यहाँ पर, सिद्ध करना है, <clears throat> सिद्ध करना है कि क्या ये सिक्स क्यू प्लस पाँच, सिक्स क्यू प्लस पाँच जो है, सिक्स क्यू प्लस पाँच जो है ये आपका सिक्स क्यू प्लस टू के रूप का होगा, के रूप का होगा। यही चीज़ आपको क्या करना है, इसमें सिद्ध करना है। तो देखिए हम क्या कर लेते हैं, इस धनात्मक पूर्णांक को ये बराबर लिख लेते हैं। तो ए के बराबर लिखेंगे तो हमको मिलेगा ए बराबर सिक्स क्यू प्लस पाँच। अब यहाँ पर थोड़ा सा आप ध्यान देना, यहाँ पर आपको क्या करना है, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस पाँच को हम क्या कर देते हैं, इसको तोड़ के लिख लेते हैं। तोड़ कर लिखने का मतलब इसको हम तीन प्लस दो लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ से देखो हमको क्या मिलेगा, यहाँ से हम हमको तीन कॉमन मिल जाएगा। तो हमको जब तीन कॉमन मिल जाएगा तो हम इसको लिख सकते हैं three Q two Q, sorry two Q लिख सकते हैं, और प्लस यहाँ पर एक हो जाएगा और ये प्लस आपका दो हो जाएगा। अब यहाँ पर ये जो वैल्यू आपका है टू क्यू प्लस वन, ये आपका टोटल क्यू के बराबर हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर आप जहाँ इसको, इसको दर्शा सकते हैं कि जहाँ ये टू क्यू प्लस वन जो है आपका ये क्यू के बराबर हो जाएगा, ठीक। किसके बराबर, ठीक, टू क्यू प्लस वन के बराबर हो जाएगा। तो अब आप क्या करेंगे, यहाँ पर इस वैल्यू को रखेंगे जब, तो ये आपको क्या मिलेगा, ये बराबर यहाँ पर आपको मिलेगा थ्री क्यू प्लस टू, ठीक। यानी इस पूरे की जगह पे ये आपका हो गया और प्लस दो के जगह पे दो। तो यहाँ पर देखो आपको जो चीज़ सिद्ध करना था, ये चीज़ बोला गया था कि क्या सिक्स क्यू प्लस पाँच को सिक्स क्यू प्लस टू के रूप में लिखा जा सकता है, तो जी हाँ बिल्कुल लिखा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लिख देना कि यस लिखा जा सकता है, हाँ लिखा जा सकता है। लेकिन ये इसमें विलोम भी कहा है, तो चलिए हम विलोम वाला भी देख लेते हैं। तो ए बराबर थ्री क्यू प्लस टू, अब इस थ्री क्यू प्लस टू को क्या हम three Q plus sorry six Q plus five के रूप में लिख सकते हैं? तो यहाँ पर देखो आपने सिक्स क्यू प्लस फाइव को, एक मिनट थोड़ा सा ध्यान देना, यहाँ पर आपका थ्री क्यू ही था, ठीक है, ये सिक्स नहीं था, थ्री क्यू था। तो आपने सिक्स क्यू प्लस फाइव को थ्री क्यू प्लस टू के रूप में तो बना दिया, लेकिन थ्री क्यू प्लस टू को आप सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में नहीं लिख सकते हैं, किसी भी प्रकार इसको नहीं लिख सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर आप लोग लिख देना लास्ट में कि अतः विलोम नहीं हो पा रहा है, अतः इसका इसका विलोम सत्य नहीं होगा, सत्य नहीं होगा। इस प्रकार आप इसको क्लेरिफिकेशन कर देंगे। यानी एक बात यहाँ पर क्लियर कर लो आप सभी लोग कि हम सिक्स क्यू प्लस फाइव को थ्री क्यू प्लस टू के रूप में लिख सकते हैं, लेकिन थ्री क्यू प्लस टू को सिक्स क्यू प्लस फाइव के रूप में नहीं लिख सकते हैं, तो विलोम नहीं हो पाएगा, यहाँ पर विलोम कथन असत्य हो जाएगा। तो चलिए हम लोग अगला प्रश्न पे आ चुके हैं। अगला प्रश्न में आपसे पूछा गया है, दर्शाइए कि किसी धन किसी पूर्णांक संख्या यम के लिए धनात्मक विषम पूर्णांक का वर्ग आठ यम प्लस वन के रूप का होता है। तो देखिए यहाँ पर आपको इसे कैसे सॉल्व करना है, तो देखिए यहाँ पर वही चीज़ आपको फिर फार्मूला लगाना है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का, ठीक। तो यहाँ पर पहले जो चीज़ सिद्ध करना है उसको हम लिख लेते हैं। क्या चीज़ सिद्ध करना है, दर्शाना है है किसी किसी धनात्मक किसी धनात्मक विषम पूर्णांक का वर्ग, विषम पूर्णांक का वर्ग आठ एम प्लस वन के रूप का होता है, के रूप का। यही चीज़ आपको सिद्ध करना है यानी दर्शाना है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, वही यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र लगाना है। ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये सूत्र होता है। अब यहाँ पर देखो आप लोग एक बात दिमाग में बैठा लेना कि ये जो चीज़ लिखा है ये यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका के रूप में लिखा है, तो यहाँ पर बी की जगह पे आठ लिखा है, तो बी का मैक्सिमम मान जो होगा आठ होगा, आठ से ज़्यादा हम नहीं ले सकते हैं। और आर का जो मान होगा वो हम आठ से छोटा ले सकते हैं, यानी कि हमें जो भाज्य का मान रखना है वो शेषफल से कम ही रखना है, ठीक है, उससे अधिक हम नहीं ले सकते हैं। तो हमें मैक्सिमम आठ से कम ही, मिनिमम आठ से कम ही लेना है। तो यहाँ पर आर का जो मान होगा हमारा वो क्या क्या हो सकता है, वो हो सकता है जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और उसके बाद सात, ये हो जाएगा, ठीक है। आठ नहीं ले सकते हैं क्योंकि आठ जो है हमारा भा, भा, भाजक के बराबर हम नहीं ले सकते हैं, ठीक। तो अब इस वैल्यू को हम क्या करते हैं, इसमें ला करके रखते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम वैल्यू को ला कर रखते हैं तो ए बराबर बी के जगह, बी के जगह पे आपको हमेशा आठ ही रखना है, ठीक। तो यहाँ पर आपको मिलेगा आठ क्यू प्लस और आर की जगह पे आप पहले स्टेप में आप जीरो रखिए। तो देखिए यहाँ पर जीरो का कोई वैल्यू नहीं होगा, तो यहाँ पर आठ क्यू केवल मिलेगा। तो आठ क्यू आपका क्या हो जाएगा, ये आपका धनात्मक समपूर्णांक हो जाता है। ये आपका क्या हो जाता है, धनात्मक समपूर्णांक, ये आपका धनात्मक समपूर्णांक हो जाता है। और उसके बाद ये बराबर आपकी बार हम आर का मान एक रखते हैं तो आठ क्यू प्लस आर, बी के जगह पे तो आठ रहेगा ही और क्यू के जगह पे क्यू रहेगा, और बस केवल शेषफल वाली वैल्यू चेंज कर, करते जाते हैं। तो यहाँ पर आपकी बार हम वन रख रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पर आठ क्यू प्लस वन, देखिए इसमें क्या दो का भाग जाएगा, इसमें तो दो का भाग चला जाता था, तो यहाँ पर ये आपका धनात्मक समपूर्णांक सिद्ध हो चुका है। लेकिन क्या इसमें भी दो का भाग जाएगा पूरे में, तो पूरे में दो का भाग नहीं जाएगा। तो यहाँ पर ये आपका धनात्मक विषम पूर्णांक हो जाता है, धनात्मक विषम पूर्णांक है, विषम पूर्णांक है ये आपका, ठीक। ये आपका क्या है, धनात्मक विषम पूर्णांक हो जाता है। अब यही चीज़ तो हमको सिद्ध करना था, तो अब हमें क्या करना है, इसका वर्ग करना है दोनों पक्षों का। यहाँ पर जो आपका ये बराबर आठ क्यू प्लस वन है, इसी को हमें क्या करना है, धनात्मक विषम पूर्णांक को वर्ग करके सिद्ध करना है कि क्या ये आठ, यह जो है आठ एम प्लस वन के रूप का हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो अब यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, इसके दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। तो यहाँ पर लिख देते हैं दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक। तो यहाँ पर ए स्क्वायर बराबर आपको मिलेगा, इसका भी वर्ग किए, फिर आठ क्यू प्लस वन इसका भी वर्ग कर देते हैं, ठीक। तो अब ये, ये हम इसको जब वर्ग कर देते हैं तो हमें एक फार्मूला प्राप्त हो चुका है, ठीक। देखो ये आपका आठ क्यू प्लस वन का होल स्क्वायर, यानी कि ये चीज़ लिखा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखा है, ठीक। यानी ए के जगह पे आपका आठ क्यू लिखा है और बी के जगह पे आपका वन लिखा है। तो ए प्लस बी का जो फार्मूला होता है A square plus B square plus two A B होता है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको इस रूप में तोड़ देंगे। तो जब हम इसको इस रूप में तोड़ते हैं तो हमको मिलेगा ए स्क्वायर बराबर, देखो ये हो जाएगा आठ क्यू का स्क्वायर, ठीक, और यहाँ पर हो जाएगा प्लस वन का square plus two A B. तो टू ए बी, ए के जगह पे आठ क्यू, उसके बाद बी के जगह पे आपका वन हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हमको मिलेगा ए स्क्वायर बराबर आठ अठाए चौंसठ चौंसठ क्यू स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर तो मतलब कुछ नहीं होगा, वन का स्क्वायर मतलब वन ही होगा, लेकिन हम इस वन को अभी लास्ट में लिख देते हैं। ये हो जाएगा आठ दूना सोलह क्यू, सोलह क्यू और प्लस ये वन का स्क्वायर को हम यहाँ पर ले आते हैं, ठीक, लास्ट में इसको लिख देते हैं, ठीक, ताकि हमको उस रूप में प्राप्त हो जाए। अब यहाँ पर देखो कि इसमें से स्टूडेंट हम क्या कॉमन कर सकते हैं, तो ए स्क्वायर बराबर इतने में से हम आठ कॉमन कर सकते हैं ना, क्योंकि इसमें हमें आठ कॉमन मिल रहा है। तो आठ अगर हम कॉमन कर लेते हैं तो आठ हटाएँ चौंसठ, तो यहाँ पर आठ क्यू स्क्वायर मिलेगा, प्लस यहाँ पर से भी आठ कॉमन हो गया है तो यहाँ पर टू क्यू मिल जाएगा इस प्रकार, और प्लस वन आपका बाहर है, प्लस वन को बाहर लिख दीजिए आप। अब यहाँ पर जो आपका ये आठ Q square plus two Q है, इसको हम क्या कर लेते हैं, इसको हम एम के बराबर मान लेते हैं, जहाँ एम बराबर आपका आठ Q square plus two Q जो है, ये पूर्णांक को हम इस रूप में मान के लिख लेते हैं, ठीक है, तभी तो हमें ये चीज़ प्राप्त होगा ना, सिद्ध होगा ना। तो अब हम क्या करते हैं, ए स्क्वायर बराबर यहाँ पर आठ और इस पूरे की जगह पे क्या लिख देते हैं, यम लिख देते हैं, और प्लस में वन है आपका वन यहाँ पर लिख देते हैं, ठीक। तो ये चीज़ आपका सिद्ध हो चुका है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, हमें जो चीज़ प्रश्न में सिद्ध करने के लिए बोला था ना, वो चीज़ तो हम लोगों ने सिद्ध कर लिया ना। देखो प्रश्न में यही चीज़ तो इसमें आपसे पूछ रहा है ना कि दर्शाइए कि किसी पूर्णांक यम के लिए एक धनात्मक विषम पूर्णांक का वर्ग आठ यम प्लस वन के रूप का होता है, तो जी हाँ बिल्कुल होता है। तो यहाँ पर आप लिख देंगे लास्ट में अतः, अतः क्या लिखेंगे आप यहाँ पर पूरा लिखिएगा इस प्रकार से, अतः किसी किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, धनात्मक सॉरी विषम पूर्णांक का वर्ग, यहाँ पर धनात्मक विषम पूर्णांक बोलिएगा, विषम पूर्णांक का वर्ग आठ यम प्लस वन के रूप का होता है, के रूप का होता है। ये चीज़ आपका सिद्ध हो चुका है, ठीक है। तो आप यहाँ से भी इसको पूरा नोट कर लेना अच्छे से, ठीक है। प्रश्न बहुत ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। तो कुछ शेष पार्ट आपका ये है, यहाँ से आपने इसको पूरा लिख लिए होंगे। उसके बाद आपका शेष पार्ट इधर है। अब हम लोग चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। तो अगला प्रश्न आपसे कहा गया है, दर्शाइए कि किसी पूर्णांक क्यू के लिए किसी विषम पूर्णांक का वर्ग फोर क्यू प्लस वन के रूप का होता है। तो देखिए शुरू से हम सारे प्रश्न में बस वही यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र लगाते आ रहे हैं, तो इसमें भी वही काम आपको करना है। तो यहाँ पर भी वही आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र लगा देना है। तो यहाँ पर देखो सिद्ध क्या करना है उसको पहले लिख लीजिएगा, इस चीज़ को सिद्ध लिख लीजिएगा। सिद्ध करना है क्या सिद्ध करना है? सिद्ध करना है कि विषम पूर्णांक का वर्ग किसी विषम पूर्णांक का वर्ग का वर्ग किस रूप का होता है? फोर क्यू प्लस वन के रूप का होता है। यही चीज़ आपको इसमें क्या करना है, सिद्ध करना है। तो देखो कुछ भी नहीं है, प्रश्न बहुत आसान है। यहाँ पर आपको यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र लगाना है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ठीक, यही चीज़ आपको लगाना है यहाँ पर। अब देखो यहाँ पर जो बी का मैक्सिमम मान है वो फोर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बी का सॉरी बी का जो मैक्सिमम मान है वो फोर होगा, ठीक, और आर का जो मान होगा वो फोर से कम ही रखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर जो शेषफल होता है वो भाजक की वैल्यू से छोटा होना चाहिए। तो यहाँ पर आर का जो मान होगा वो जीरो एक दो तीन, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, इससे ज़्यादा नहीं लिख सकते हैं। और यहाँ पर क्यू के जगह पे आपको यम मान के चलना है, ठीक, क्योंकि आपको यहाँ पर तो फोर क्यू प्लस वन के रूप में लाना ही है, तो यहाँ पर क्यू के जगह पे तो कोई दूसरा चीज़ रख के चलना पड़ेगा ना, तभी तो आपको प्राप्त होगा। तो यहाँ पर ए बराबर आपको मिलेगा, क्या मिलेगा, अब यहाँ पर बी के जगह पे आपको चार रखना है तो फोर हो जाएगा, और क्यू के जगह पे आपको क्या रखना है, यम रखना है। और आर के जगह पे देखो यहाँ पर विषम पूर्णांक का रहा, तो अगर जीरो रखते हैं तो ये सम पूर्णांक हो जाएगा। जैसे यहाँ पर अगर हम प्लस जीरो करते हैं तो यहाँ पर फोर एम प्लस जीरो हमारा सम पूर्णांक हो जाएगा, क्योंकि इसमें दो का भाग चला जाएगा। लेकिन अगर एक रख देते हैं तो यहाँ पर ये हमारा विषम पूर्णांक हो जाएगा, क्योंकि इसमें हम दो का भाग नहीं कर सकते हैं पूरे में। तो अब हम क्या करते हैं, इसको सिद्ध करने के लिए हम इसका वर्ग कर देते हैं। तो यहाँ पर हम लिखते हैं दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो यहाँ पर हम दोनों पक्षों का वर्ग कर लेते हैं। तो ये हो जाएगा A square plus four M plus one का होल स्क्वायर। ये चीज़ आपका हो जाएगा वर्ग करने पर। अब देखो हमने आपको बताया कि ये आपका फार्मूला बन चुका, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए के जगह पे फोर एम और बी के जगह पे वन लिखा है, तो ये formula A square plus B square plus two A B का बनेगा। तो इस रूप में हम इसको तोड़ देते हैं। तो यहाँ पर हमको मिलेगा ए स्क्वायर बराबर फोर एम का स्क्वायर प्लस वन का square plus two A B. तो दो गुणे ए के जगह पे आपका फोर एम है और इंटू बी की जगह पे आपका वन लिखा है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा ए स्क्वायर बराबर चार चौके सोलह एम स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर को मतलब हम अभी हम इसको लास्ट में लिख देते हैं और इसको हम लिख सकते हैं चार दूना आठ एम। क्या लिख सकते हैं? आठ एम प्लस वन का स्क्वायर हम इसको लास्ट में लिख देते हैं। ठीक, ये पूरा हम गुणा करके लिखेंगे तो आठ एम हमारा हो जाएगा और प्लस वन का स्क्वायर वन के स्क्वायर को हम लास्ट में कर दिए हैं। अब यहाँ पर देखते हैं हम ए स्क्वायर बराबर इसमें से हम कॉमन कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम चार अगर कॉमन कर लेते हैं तो अंदर हमको मिलेगा चार चौके सोलह यानी कि चार एम स्क्वायर और प्लस में यहाँ पर इसमें भी चार कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ पर टू एम आपको मिल जाएगा। ठीक, और प्लस का वन है, प्लस का वन लिख देते हैं। अब यहाँ पर जो देखो आपका ये जो है जहाँ पर four four m square plus two m है जो आपका, ये आपका एक पूर्णांक हो जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा, क्यू के बराबर एक पूर्णांक हो जाएगा, एक पूर्णांक है। यहाँ पर आप लिख देना पूर्णांक है, क्योंकि जब आप इस रूप में इसको मानेंगे तभी तो आपका सिद्ध हो पाएगा। तो यहाँ पर ए स्क्वायर बराबर यहाँ पर देखो फोर की जगह पे फोर लिख देते हैं और इस पूरे की जगह पे हम क्या लिख देते हैं, क्यू लिख देते हैं, फोर क्यू प्लस और वन की जगह पे आपका वन की जगह पे आपका वन लिख दिया गया है। तो यहाँ पर अगर आप क्या करते हैं, इस फार्मूले में कोई भी विषम पूर्णांक अगर लेकर चलते हैं तो ये आपका फोर क्यू प्लस वन के रूप में प्राप्त होगा। तो लास्ट में हम लिख देते हैं, क्या लिख देते हैं, अतः किसी विषम, किसी धनात्मक धनात्मक विषम पूर्णांक विषम पूर्णांक का वर्ग किस रूप में हो सकता है, फोर क्यू प्लस वन के रूप का होता है, का होता है। ये चीज़ आपका क्लियर हो चुका है। बस केवल आपको इतना ही इसमें सिद्ध भी करना था, तो आप लोग पूरा नोट कर लेना अच्छे से, ताकि आ, आगे आपका भविष्य में काम आ सके। तो आपने इसको नोट कर लिए होंगे। अब हम लोग चलते हैं अगले प्रश्न पे। तो अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, इसमें बोला गया है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। तो चलिए आइए हम लोग इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं। तो देखना यहाँ पर आपको क्या करना है, <clears throat> यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करना है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, यहाँ पर उसको लिख भी सकते हैं कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से, तो आपको पता है कि यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र क्या होता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर होता है, ये होता है। अब देखो यहाँ पर आपको क्या करना है, सिद्ध क्या करना है, किसी धना किसी भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग जो है थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है या नहीं होता है। तो देखो अगर हम स्टूडेंट इसकी तुलना इस समीकरण से करें तो हमको मिलेगा, हमको क्या मिलेगा, यहाँ पर b के जगह पे तीन मिलेगा, ठीक, और m के जगह पे q मिलेगा, ठीक, और r के जगह पे हम इस b की वैल्यू से कम ही मान के चलना है, ठीक। तो कम मान के चलना है तो हम जीरो एक दो तक ले सकते हैं, तीन से बड़ा तो नहीं ले सकते हैं आर का मान ना। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको अभी बाद में लिख लेते हैं, पहले जो चीज़ इसमें सिद्ध करना है उसको लिख लेते हैं। क्या चीज़ सिद्ध करना है, दर्शाना है किसी किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग का वर्ग m के लिए m के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है, के रूप का होता है। ये चीज़ आपको क्या करना है, सिद्ध करना है। तो कंडीशन के अनुसार आपको मिलता क्या है, b बराबर आपको तीन से ज़्यादा नहीं लेना है, क्योंकि यहाँ पर ये चीज़ तो स्पष्ट किया है ना। तो b बराबर तीन और r बराबर जीरो एक दो, इतना आपको रखना है, ठीक। ये चीज़ आपको तो क्लियर हो चुका है। और यहाँ पर स्टूडेंट आपको क्या करना है, क्यू के जगह पे क्यू ही मान के चलना है। तो हम लोग वैल्यू रखते हैं यहाँ पर। तो पहला कंडीशन, पहला शर्त हम लोग क्या करते हैं, आर बराबर बी बराबर तो आपका तीन हमेशा के लिए रहेगा, लेकिन यही आर का वैल्यू चेंज होता रहेगा केवल। तो हम क्या कर देते हैं, लिख लेते हैं यहाँ पर इस वैल्यू को। तो आर बराबर पहले शर्त में हम क्या रख देते हैं, जीरो रख के चलते हैं। आर बराबर जीरो रखने पर, तो आर बराबर अगर हम जीरो रख के चलते हैं तो हमको क्या मिलेगा, ए बराबर इस फार्मूले में रखना, बी के जगह पे तीन हमेशा सदैव रखना है, तो थ्री क्यू प्लस आर के जगह पे जीरो रखना है। अब हम क्या कर देते हैं, ए बराबर जीरो के महत्व को अगर हटाते हैं तो हमको ए बराबर थ्री क्यू मिलेगा। अब हमें क्या करना है, इसका वर्ग, इसका वर्ग जो है सिद्ध करके लाना है थ्री एम के रूप में। तो हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं। तो यहाँ पर लिख लेते हैं दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर तो ए बराबर ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यू का स्क्वायर मिलेगा और यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो ए स्क्वायर बराबर तीन त्रिक्का नौ और यहाँ पर आपका क्यू का स्क्वायर मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखना आपको क्या करना है, तो ए स्क्वायर बराबर यहाँ से तीन अगर हम इसका गुणनखंड बनाते हैं तो हमको मिलेगा तीन गुणे थ्री क्यू का स्क्वायर, ये चीज़ मिलेगा। अब जहाँ पर थ्री क्यू स्क्वायर को हम क्या मान के चलते हैं, <clears throat> जहाँ थ्री क्यू स्क्वायर जो है इसको हम क्या मान लेते हैं, इसको हम यम के बराबर एक पूर्णांक मान के चलते हैं, पूर्णांक मान के चलते हैं, तभी तो हमारा इस रूप में सिद्ध हो पाएगा ना। तो ए स्क्वायर बराबर हमको क्या मिलेगा, थ्री एम मिलेगा। क्या मिलेगा, थ्री एम मिलेगा। ये आपका पहला शर्त है। तो पहला कंडीशन आपका आ चुका है, ए स्क्वायर बराबर किसी भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग जो है थ्री एम के रूप का होता है कि नहीं, तो बिल्कुल थ्री एम के रूप का होता है। ये पहला कंडीशन आपका है। दूसरा कंडीशन अब हम लोग लेते हैं। दूसरे कंडीशन में क्या करते हैं, अब की बार हम लोग आर बराबर दो लेते हैं, सॉरी आर बराबर पहले जीरो लिए हैं तो पहले उसके बाद एक लेंगे ना, तो अब आर बराबर एक लेते हैं रखने पर, तो यहाँ से हमको क्या मिलेगा, यहाँ से मिलेगा, इस इस फार्मूले में रखते हैं, ये जो समीकरण एक है इसी में हम लोग रखते आ, आ रहे हैं। तो अब की बार हमको क्या मिलेगा, ए बराबर क्या मिलेगा, थ्री थ्री क्यू है ना, थ्री क्यू मिलेगा और प्लस are के जगह पे देखो बी के जगह पे थ्री, क्यू के जगह पे क्यू, आर के जगह पे क्या रख रहे हैं, अब की बार एक रख रहे हैं, तो यहाँ पर एक रख लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, इसका वर्ग करके देखते हैं कि ये धनात्मक विषम पूर्णांक का जो वर्ग है यह हमें थ्री एम प्लस वन के रूप का मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो देखते हैं हम लोग क्या कर देते हैं, इसका वर्ग कर देते हैं। तो यहाँ पर वो करते हैं इसका वर्ग, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर तो ए स्क्वायर बराबर ये हमको मिलेगा थ्री क्यू प्लस वन का स्क्वायर। तो ये आपका वही फार्मूला बन चुका है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो इसको तोड़ेंगे तो ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर प्लस टू ए भी मिलेगा, तो दो गुणे थ्री क्यू गुणे एक, ठीक। तो यहाँ पर हमको मिलेगा ए स्क्वायर बराबर यह हो जाएगा तीन त्रिका नौ, नौ क्यू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर मतलब वन, इसको हम लास्ट में लिख देते हैं और ये तीन दुना सिक्स क्यू हो जाएगा, सिक्स क्यू, ठीक, और प्लस वन का स्क्वायर जो है वन, इसको हम लास्ट में लिख देते हैं। तो यहाँ पर क्या है, इसको अगर हम तोड़ते हैं तो ए स्क्वायर बराबर इसमें से हम तीन कॉमन कर लेते हैं, तो तीन कॉमन करते हैं तो ये हो जाएगा थ्री क्यू का स्क्वायर प्लस यहाँ पर भी तीन कॉमन कर लेंगे तो ये टू क्यू हो जाएगा और प्लस में वन है आपका वन यहाँ पर लिख देते हैं। अब यहाँ पर ये जो आपका है इसको हम एक पूर्णांक मान के चलते हैं, तभी तो हमारा ये चीज़ सिद्ध हो पाएगा। तो यहाँ पर हम क्या लिख लेते हैं, जहाँ जहाँ आपका three Q square plus two Q जो है ये आपका किस पूर्णांक के बराबर है, यम पूर्णांक के बराबर है, पूर्णांक है, ठीक। तो यहाँ पर इस पूरे के जगह पे यम रख देते हैं, तो यहाँ पर ए स्क्वायर बराबर हमको मिलेगा थ्री एम प्लस वन। अब यहाँ पर देखो ये थ्री एम प्लस वन भी आपका सिद्ध हो चुका है, जिस रूप में कह रहा है कि धनात्मक पूर्णांक का वर्ग जो है थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है, तो जी हाँ बिल्कुल होता है। तो यहाँ पर आप लोग लास्ट में क्या लिखोगे, आप लोग को लास्ट में ये चीज़ लिखना है यहाँ पर कि अतः अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग, किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग वर्ग जो है किस रूप में हो सकता है, three M comma three M plus one के रूप का होता है, के रूप का होता है। यही चीज़ आपको इसमें सिद्ध भी करना था, ठीक है। लास्ट में आपको ये चीज़ लिख देना। तो ये पूरा प्रश्न है आपका और लास्ट तक आपको ये चीज़ लिखना है। अब उसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका सातवां है। तो इसमें आपसे कहा गया है दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग किसी पूर्णांक यम के लिए सिक्स एम प्लस टू या सिक्स एम प्लस पाँच के रूप का नहीं हो सकता है। तो देखिए इसके लिए भी कुछ नहीं करना है, सेम उसी कंडीशन को लगा करके आपको हल करना है, लेकिन इस प्रश्न को तो काफ़ी दूर तक ले जाना पड़ेगा तभी ये चीज़ क्लियर कर पाएंगे हम लोग, ठीक है। तो ये ये प्रश्न काफ़ी लॉन्ग है, इसलिए इसको लॉन्ग प्रोसेस में हल करना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ जब तक हम आप यहाँ पाँच तक नहीं लेकर आर का मान हल करेंगे तब तक ये चीज़ क्लियर नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर भी हम लोग क्या करते हैं, वही चीज़ वही रूल अपनाते हैं, ठीक। तो फिर वही वही रूल हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पर। यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र लगा के चलते हैं। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र होता है, यहाँ पर पहले इसको हम लिख लेते हैं, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। तो सूत्र क्या होता है, ए बराबर बी क्यू प्लस आर होता है। इसको समीकरण एक मान के चलते हैं। अब देखो इसकी अगर हम तुलना करते हैं इस दोनों से, तो हम यहाँ पर किस वैल्यू को किसके बराबर लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हम जो है बी के जगह पे जो है वो छः से ज़्यादा नहीं रख सकते हैं, छः रख सकते हैं। और हमें आर का जो वैल्यू रखना है वो मतलब पाँच से पाँच तक रखना है, क्योंकि छः से बड़ा नहीं कर सकते हैं। बी की वैल्यू से आर का मान हम बड़ा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि शेषफल जो है भाजक से छोटा ही होता है। तो यहाँ पर आर का जो वैल्यू आपको लेना है वो क्या क्या लेना है, जीरो, एक, दो, तीन, चार और उसके बाद पाँच लेना है। ये आपको लेना है यहाँ पर। अब इस वैल्यू को हम लोग क्या करते हैं, इसमें ला करके रखते हैं। तो देखिए रखते हैं तो फिर क्या मिलता है, तो ए बराबर, अब हम पहले बी के जगह पे छः रखते हैं और उसके बाद आर की जगह पे जीरो रखते हैं, तो हमको क्या मिलेगा, हमको मिलेगा सिक्स क्यू प्लस जीरो। पहला शर्त हमारा यही चीज यही चीज़ होगा ना, जब आर बराबर हम जीरो रखते हैं, ठीक। अब हमें क्या करना है, इसका वर्ग करना है, तभी तो हमें ये चीज़ पता चल पाएगा कि हमें ये इस रूप में मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर ए बराबर सिक्स क्यू, जीरो का जब हटाएंगे तो जीरो का मतलब कुछ नहीं, तो सिक्स ए बराबर सिक्स क्यू का अगर हम वर्ग करेंगे तो स्टूडेंट जायज़ सी बात है, हम इसको वर्ग करके हम ये चीज़ नहीं ला सकते हैं, कभी भी नहीं ला सकते हैं इस चीज़ को। तो हम क्या कर देते हैं, इसको यहीं पर समाप्त कर देते हैं, इसको यहीं पर रोक देते हैं। ये पहला कंडीशन आपका बन गया। दूसरा कंडीशन क्या है, अब की बार हम आर बराबर क्या कर देते हैं, एक रख लेते हैं। तो यहाँ पर हमको क्या मिलेगा, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर की जगह पे एक रखे हैं, यानी आर बराबर एक रखने पर, एक रखने पर तो हमको क्या मिलेगा, ए स्क्वायर, सॉरी मतलब ये हमको मिल जाएगा ना ए बराबर सिक्स क्यू प्लस वन। अब हमें ये चीज़, इस चीज़ को इस रूप में लाने के लिए हमें क्या करना होगा, इसको वर्ग करके दिखाना होगा। तो हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्ग करके देखते हैं। तो यहाँ पर लिख लेते हैं दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो ये हमको क्या मिलेगा, ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू प्लस वन का स्क्वायर। तो यहाँ से हमको मिलेगा ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू प्लस वन का स्क्वायर प्लस, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square plus two A B, तो वन का square plus two A B, तो दो गुणे सिक्स क्यू गुणे एक मिलेगा। अब इसको हम तोड़ देते हैं तो ये मिलेगा ए स्क्वायर बराबर, इसको तोड़ने के बाद हमको मिलेगा छः चौक छत्तीस क्यू स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर अभी लास्ट में लिख देते हैं, ये छः दूना बारह क्यू हो जाएगा, बारह क्यू और प्लस वन हो जाएगा। यहाँ से अगर हम ए स्क्वायर बराबर छः कॉमन कर लेते हैं तो हमको क्या मिलेगा, six Q square plus two Q और ये प्लस का वन आपका लास्ट में है। अब यहाँ पर क्या कर लेते हैं, हम इसको पूर्णांक मान के चलते हैं, ठीक है, जहाँ पर जो है हम इसको पूर्णांक दिखा के चलते हैं कि जो आपका ये है six Q square, six Q square plus two Q बराबर यम, ये पूर्णांक मान के चलते हैं इसको, तभी तो हम उस रूप में इसको दिखा सकते हैं ना, पूर्णांक है। तो यहाँ पर लाकर रखते हैं तो ए स्क्वायर बराबर सिक्स है तो सिक्स, और इस पूरे की जगह पे यम मान के चल रहे हैं तो यहाँ पर सिक्स एम और यहाँ पर प्लस का वन हो जाएगा। तो देखो क्या ये सिक्स एम प्लस वन जो है आपका इस रूप का है, तो बिल्कुल नहीं है, तो हमें अब अभी भी नहीं मिला है, लेकिन और आगे तक हम वैल्यू को रखकर हल करते जाते हैं, क्या पता हमको कहीं मिल जाए। अगर नहीं मिलता है इन पूरे वैल्यू को रखने से तो लास्ट में हम ये चीज़ लिख देंगे कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक का जो वर्ग है वो सिक्स एम प्लस टू या सिक्स एम प्लस वन के रूप का, फाइव के रूप का नहीं हो सकता है। तो चलिए अब हम लोग क्या कर लेते हैं, अब की बार तीसरा कंडीशन लगाते हैं। तीसरा कंडीशन में क्या करते हैं, आर बराबर दो रखते हैं, ठीक। तो हमको क्या मिलेगा, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस आर की जगह पे आपकी क्या रख रहे हैं, दो रख रहे हैं। आर बराबर दो रखने पर यहाँ पर साइड में लिख दिया अभी करो ताकि वो चीज़ क्लियर हो जाए। तो अब इस इसको हम क्या करेंगे, वर्ग करेंगे ना, क्योंकि इसमें वर्ग का तब जब वर्ग करोगे तभी तो ये चीज़ स्पष्ट हो पाएगा किस रूप का हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर अब हम वर्ग कर लेते हैं इसका, तो ये हो जाएगा दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो यहाँ पर ये हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू प्लस टू का होल स्क्वायर। अब ये प्लस बी का होल स्क्वायर है लिखा है तो इस रूप में इसको हम तोड़ देते हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू का स्क्वायर प्लस टू का square plus two A B, तो दो गुणे सिक्स क्यू गुणे टू हो जाएगा। अब हमको यहाँ से मिलेगा ए स्क्वायर बराबर छः चौक छत्तीस क्यू स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, हम इसको लास्ट में लिख देते हैं, ये हो जाएगा छः दूना बारह, बारह दूना चौबीस, ये हो जाएगा चौबीस क्यू, उसके बाद प्लस दो का स्क्वायर, ये चार को लास्ट में कर देते हैं। यहाँ से हम कॉमन कर लेते हैं तो ए स्क्वायर बराबर हम अगर छः कॉमन कर लेते हैं तो यहाँ पर छः चौक छत्तीस क्यू स्क्वायर प्लस छः चौक चौबीस फोर क्यू और उसके बाद प्लस ये आपका चार है, यहाँ पर चार लिख देना है।
तो यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, इसको पूर्णांक मान के चलते हैं, जहाँ पर जो है six Q square plus four Q बराबर एम, ये क्या है, एक पूर्णांक है, पूर्णांक है। तो यहाँ पर आपको मिलेगा क्या, ए स्क्वायर बराबर सिक्स एम प्लस चार मिलेगा। अब ये सिक्स एम प्लस चार क्या इस रूप का है, इसमें से किसी भी रूप का है, किसी भी के रूप का नहीं है। अब हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर दो भी, एक भी रखकर हल किए हम लोग, जीरो भी रखकर हल किए, दो भी रखकर हल किए, ठीक, दो भी रखकर हल किए, लेकिन नहीं मिला। अब क्या कर देते हैं, हम तीन रख के हल कर लेते हैं। अगर आपकी बार हमको नहीं मिलता है तो लास्ट में हम लिख देते हैं कि किसी भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग जो है ये सिक्स एम प्लस टू या सिक्स एम प्लस फाइव के रूप का नहीं हो सकता है, ठीक है। तो तीसरा कंडीशन में हम लोग अब की बार ये मान के चलते हैं, क्या कर लेते हैं अब की बार, ए बराबर सिक्स क्यू प्लस उसके बाद आर की जगह पे कितना रख रहे हो, अब की बार तीन रख रहे हो, तो यहाँ पर लिख देना आर बराबर तीन रखने पर। तो चलो अब हम लोग वर्ग करके देखते हैं दोनों बच्चों का वर्ग करने पर, बच्चों का वर्ग करने पर, तो वर्ग करते हैं तो ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू प्लस तीन का स्क्वायर, तो क्या मिलेगा हमको यहाँ से, ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू का स्क्वायर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ये बन गया है, तीन का square plus two A B, तो दो गुणे सिक्स क्यू गुणे तीन, यहाँ से इसको आगे तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा छः छः छत्तीस क्यू स्क्वायर प्लस तीन त्रिक्का नौ स्क्वायर बाद में हम लिख देते हैं, ये हो जाएगा आपका, इसको क्या लिख सकते हैं, छः त्रिक अट्ठारह दूना छत्तीस, छत्तीस क्यू स्क्वायर, ये सॉरी क्यू स्क्वायर नहीं होगा, खाली क्यू होगा, छः त्रिक अट्ठारह दूना छत्तीस क्यों हो जाएगा, प्लस का तीन त्रिक नौ हो जाएगा। अब यहाँ से स्टूडेंट क्या कर देते हैं, छः कामन करते हैं, तो छः कामन करेंगे तो छः चौक छत्तीस क्यू स्क्वायर प्लस छः चौक छत्तीस, यहाँ पे भी आपका क्या हो जाएगा, वही आ जाएगा। एक मिनट एक मिनट, तो यहाँ पर भी आपको क्या मिलेगा, मिलेगा छः चौक छत्तीस, छत्तीस क्यू छः क्यू मिलेगा, प्लस का नौ है तो प्लस का नौ। यहाँ पर क्या करना है आपको, जहाँ पर सिक्स क्यू स्क्वायर, ये आपका जो क्यू स्क्वायर है, six Q square plus six Q बराबर एम, इसको पूर्णांक मान के चलना है। ये आपका क्या है, पूर्णांक है, ठीक। तो यहाँ पर हम इस पूरे की जगह पे इस यम को रख देते हैं, तो यहाँ पर मिलेगा ए स्क्वायर बराबर सिक्स एम, ठीक, प्लस का नौ है तो प्लस का नौ यहाँ पर लिख देते हैं हम लोग।
अब देखो क्या ये चीज़ जो है किसी इसमें से जो भी हमने तीन का तीन वैल्यू प्राप्त किया है, इसमें six m plus two, six m plus five किसी के रूप का मिल रहा है? बिल्कुल नहीं मिल रहा है। ना तो हमको ये भी मिल रहा है, ना तो फिर हमको ये वाला मिल रहा है, ना अभी हमारा ये भी नहीं मैच कर रहा है। तो हम लास्ट में ये चीज़ क्या लिख देते हैं, ये चीज़, यही चीज़ यहाँ पर लास्ट में हम लोग क्लियर कर देते हैं। लास्ट में लिख देते हैं कि अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग जो है, लास्ट में लिख देते हैं अतः किसी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग का वर्ग जो है किस रूप में कहा है, six Q six m, six m plus two और सिक्स एम प्लस पाँच, यही दोनों कहा है ना, के रूप का हो सकता है। किसी भी धनात्मक पूर्णांक का वर्ग सिक्स एम प्लस टू और सिक्स एम प्लस फाइव के, के रूप का नहीं हो सकता है, नहीं हो सकता है। यही काम आपको इसमें केवल करना था। तो ये भी आपका क्लियर हो चुका है, इसको भी आप लोग नोट कर लेना अच्छे से। एक बार शुरू से स्टार्टिंग से हम आपको दिखा देते हैं। ये रहा आपका स्टार्टिंग, इस प्रकार से आपको इसे सॉल्व करना था और ये आपका शेष भाग इधर रहा। तो आप लोगों ने इसको भी नोट कर लिया होगा। अब हम अगले प्रश्न पे आ चुके हैं। अगला प्रश्न हम लोग का है आठवां। देखो इस प्रश्न में क्या कहा गया है, तो हम लोग नौ आठवां प्रश्न देख लेते हैं। इसमें क्या कहा गया है, कह रहा है कि दर्शाइए कि किसी पूर्णांक क्यू के लिए एक विषम धनात्मक पूर्णांक का वर्ग six m plus one, six q plus one या सिक्स क्यू प्लस थ्री के रूप का हो सकता है। तो चलिए इसको हम लोग सिद्ध करते हैं। तो मैंने क्या कहा, शुरू से वही पूरे प्रश्न में हम लोग यूक्लिड विभाजन का सूत्र लगा रहे हैं, तो हम लोग यही चीज़ यहाँ पर फिर लगा देते हैं। ए बराबर बी क्यू प्लस आर, ये यूक्लिड विभाजन प्रमेय का सूत्र होता है। अब यहाँ पर दर्शाना क्या है, आपको क्या चीज़ सिद्ध करना है, सिद्ध करना या दर्शाना है, ये चीज़ आप लिख सकते हैं। दर्शाना है कि किसी पूर्णांक किसी पूर्णांक किसी द, किसी विषम पूर्णांक किसी विषम पूर्णांक का वर्ग सिक्स क्यू प्लस वन या सिक्स क्यू प्लस थ्री के रूप का हो सकता है, के रूप का हो सकता है। ये चीज़ हम लोग को सिद्ध करना है, यानी कि दर्शाना है। तो यहाँ पर अगर हम इसकी तुलना करते हैं इन दोनों समीकरण से, तो हमको b के जगह पे क्या मिलेगा, b के जगह पे छः मिलेगा, और b के जगह पे जब छः मिलेगा तो r, r का मान क्या मिलेगा, हमेशा b से छोटा ही रखना, रखना होता है इसका, यानी कि भाजक से हमेशा शेषफल छोटा होता है। तो हम छः से ज़्यादा नहीं ले सकते हैं, यानी कि पाँच तक ले सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा जीरो, ठीक, उसके बाद एक, दो, तीन, चार, उसके बाद पाँच, इतनी वैल्यू हमारी आर की हो सकती है। अब इस वैल्यू को ला करके रखते हैं तो बी का मान हमेशा छः ही रहेगा, तो हमको क्या क्या मिलेगा, देखो पहला शर्त अगर हम लोग लगाते हैं फर्स्ट कंडीशन, तो ए बराबर हमको मिलेगा बी के जगह पे सिक्स क्यू और आर के जगह पे हम जीरो रख लेते हैं पहले। तो देखिए अगर हम जीरो रखते हैं तो जीरो तो हमें एक समपूर्णांक मिल जाएगा, लेकिन हमें विषम प्रश्न में कहा है तो विषम हमारा क्या होता है, विषम हमारा ये होता है, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, तो इसमें से हम कोई भी रख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग यहाँ पर एक रख लेते हैं, ठीक, इसलिए यहाँ पर हम लिख लेते हैं विषम की बात कर रहा है तो यहाँ पर विषम ही लेकर चलते हैं। यहाँ पर लिख लेते हैं आर बराबर एक। विषम का मतलब कि जिसमें दो का भाग नहीं हो रहा है, तो क्या अगर हम यहाँ पर एक रख रहे हैं तो दो का भाग हो पाएगा, नहीं हो पाएगा। तो अब हम दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं, तो यहाँ पर लिख लेते हैं दोनों पक्षों, क्योंकि वर्ग करके इसमें कहा है तो वर्ग तो हमें करना ही करना है। दोनों पक्षों का, पक्षों का वर्ग करने पर तो वर्ग हम लोग कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू प्लस वन का स्क्वायर। और यहाँ पर एक चीज़ थोड़ा सा हम और भी चेंज कर लेते हैं, जो क्यू का मान है तो ये चीज़ तो हमें क्यू के रूप में लाना ही है, तो क्यू के जगह पे हम कोई दूसरा चीज़ मान के चलते हैं। तो क्यू के जगह पे हम क्या कर लेते हैं, यम मान के चल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यम कर लेते हैं हम, ठीक। तो ये हमें जब हम इस समीकरण में रखेंगे इसको एक मान करके तो हमको यही मिल, मिल रहा है, जान लीजिए सिक्स, सिक्स यम ये बराबर क्या मिल रहा है, सिक्स यम प्लस वन हमको मिल रहा है। अब हम यहाँ पर भी वही चीज़ कर लेते हैं। अब इसको हम क्या कर लेते हैं, तोड़ देते हैं। तो ए स्क्वायर बराबर इसको हम तोड़ते हैं तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखा है, तो ये हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, सिक्स एम का स्क्वायर ए प्लस बी का होल स्क्वायर रूप में जब टूटेगा ये तो वन बी का स्क्वायर वन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस टू ए बी, तो टू के जगह पे टू और ये के जगह पे सिक्स एम और गुणे बी के जगह पे एक हो जाता है।
तो ये आपको क्या मिलेगा, ए स्क्वायर बराबर छः चौक छत्तीस m square plus one square भी लास्ट में लिख देता है, लिख देते हैं, और ये हो जाएगा छः दूना बारह एम हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बारह एम प्लस वन हो जाएगा। ठीक, यहाँ से हम कॉमन कर लेते हैं तो ए स्क्वायर बराबर क्या कॉमन कर लेते हैं, यहाँ पर कुछ हम कॉमन करेंगे इसमें से ना, छः छः छत्तीस, अगर हम छः कॉमन कर लेते हैं तो हमको मिलेगा सिक्स एम स्क्वायर प्लस में छः दूना बारह एम, यहाँ पर क्या हो जाएगा टू एम हो जाएगा, प्लस का वन है तो प्लस का वन लिख देते हैं। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, इसको हम किसी पूर्णांक के मान बराबर मान लेते हैं, जहाँ पर हमारा six m square plus two m जो है ये क्यू के बराबर है और ये क्या है, एक पूर्णांक है। ठीक, तो यहाँ पर हम रख लेते हैं इसकी जगह पे, तो ये ए स्क्वायर बराबर हमको क्या मिलेगा, यहाँ पर ए स्क्वायर बराबर हमको मिलेगा सिक्स क्यू प्लस वन। तो देखो हमें धनात्मक विषम पूर्णांक का वर्ग six six q plus one के रूप में प्राप्त हुआ ना, तो यहाँ पर हमें ये स्क्वायर बराबर वर्ग जो है सिक्स क्यू प्लस वन के रूप में प्राप्त हो गया। अब हमें इसके रूप में भी प्राप्त करना है, तो चलिए अब की बार हम क्या कर लेते हैं, तीन रख लेते हैं। आर बराबर क्या रख लेते हैं, तीन रख लेते हैं। तो अब की बार हम लोग यहाँ पर आर बराबर तीन रख लेते हैं। दूसरा कंडीशन हमारा ये हो जाएगा, दूसरा कंडीशन, तो ए बराबर हमको क्या मिलेगा, six q, six q plus r की जगह पे कितना ले रहे हैं अब की बार हम लोग, आर की जगह पे अब की हम तीन रख रहे हैं। विषम का रहा तो विषम हमारा तीन ही मिल रहा है ना, तो आर बराबर यहाँ पर लिख देते हैं, कितना लिए हैं, तीन लिए हैं रखने पर। और यहाँ पर जब आप एक रखे थे तो ये भी विषम ही था। तो अब हम लोग क्या कर लेते हैं, इसका भी वर्ग कर देते हैं। वर्ग करेंगे तभी हमें पता चल पाएगा। तो दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो वर्ग करते हैं तो ए स्क्वायर बराबर सिक्स क्यू प्लस तीन मिलेगा, सिक्स क्यू प्लस तीन का स्क्वायर, और यहाँ से इसको तोड़ेंगे तो ए स्क्वायर बराबर ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखा है ये, तो ये हो जाएगा सिक्स क्यू का स्क्वायर प्लस तीन का square plus two A B, तो दो गुणे, तो इसको हम क्या कर देते हैं, गुणे तीन भी है, गुणे तीन कर लेते हैं। इसको फैक्टर करके लिखते हैं तो छः छः छत्तीस के स्क्वायर प्लस, इसको हम पहले लिख देते हैं छः त्रिक अट्ठारह और अट्ठारह दूना छत्तीस, ये जगह छत्तीस क्यू प्लस तीन त्रिक का नौ हो जाता है।
अब हम यहाँ पर क्या कर देते हैं आगे इसको ए स्क्वायर बराबर छत्तीस क्यू स्क्वायर प्लस छत्तीस क्यू, ठीक, और प्लस में हम नौ को छः प्लस तीन लिख देते हैं, ठीक। अब यहाँ से ए स्क्वायर बराबर यहाँ से कॉमन कर लेते हैं, तो छः अगर हम कॉमन करते हैं यहाँ पर तो हमको अंदर क्या मिलेगा, छः चौक छत्तीस, सिक्स क्यू स्क्वायर, ठीक। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ पर क्यू के जगह पे यम मान के चलना है, यम एम एम एम, तो सभी जहाँ जहाँ पर क्यू है वहाँ पर सबकी जगह पे यम कर लेते हैं एक बार हम। तो इसको भी करते हैं, इसको भी तोड़ करके लिखते हैं, यहाँ पर यम नहीं स्क्वायर नहीं रहेगा, तो ये हो जाएगा आपका छः चौक छत्तीस यम स्क्वायर प्लस छः चौक छत्तीस। तो यहाँ पर भी हम छः कामन अगर करते हैं छः चौक छत्तीस, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा सिक्स एम, क्या हो जाएगा सिक्स एम, और यहाँ से भी छः कामन कर लेते हैं तो प्लस का वन हो जाएगा, प्लस का वन हो जाएगा और अंदर बाहर आपका प्लस का तीन हो जाएगा। अब यहाँ पर फिर वही चीज़ क्या करना है ला, लास्ट में कि जहाँ पर जो है इसको पूर्णांक के रूप में दिखाना है, तो six m square plus six m plus one, इसको क्या मान लेते हैं, एम के बराबर, सॉरी क्यू के बराबर, क्यू के बराबर पूर्णांक, पूर्णांक है, ये चीज़ हम इसको मान के चलते हैं। तो अगर हम इसको पूर्णांक के रूप में मान के चलते हैं तो ये क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर ए स्क्वायर बराबर आपको मिलेगा सिक्स, और इस पूरे की जगह पे आप क्या रख सकते हैं, क्यू। देखो इस पूरे की जगह पे आप क्यू रख सकते हैं, क्यू, उसके बाद प्लस बाहर आपका थ्री है तो थ्री लिख देना। अब देखो यहाँ पर आप लोग कि जो आपने कहा था, जो आपको पूछा गया था, वो चीज़ सिद्ध हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो देखो हमको यहाँ पर सिक्स क्यू प्लस थ्री भी मिल गया है, किसी भी विषम पूर्णांक का वर्ग हमें सिक्स क्यू प्लस थ्री भी प्राप्त हो रहा है और उसके बाद यहाँ पर सिक्स क्यू प्लस वन भी प्राप्त हो रहा है। प्रश्न में यही दो चीज़ तो आपसे पूछ रहा है, यही दो चीज़ आपको सिद्ध करने के लिए कह रहा है, तो यही दो चीज़ तो आपको सिद्ध करना था, यही दो चीज़ आपका आ भी चुका है। तो जब ये चीज़ आपका आ चुका है तो लास्ट में आप लोग क्या लिखोगे, लास्ट में आप लोग को यही चीज़ लिख देना है यहाँ पर कि अतः अतः धनात्मक विषम पूर्णांक का वर्ग, विषम पूर्णांक का वर्ग जो है किस रूप का हो सकता है, six q plus one comma six q plus three के रूप का हो सकता है।
के रूप का होता है, हो नहीं सकता है, होता है। बस आपका ये चीज़ सिद्ध हो चुका है। अब आपका ये प्रश्न फाइनल हो चुका है। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। एक बार हम आपको इसको दिखा देते हैं। थोड़ा अगर कहीं पर काटना पीटना पड़े तो इसके लिए सॉरी चाहते हैं, कहीं की हो सकता है कभी-कभी गलती हो जाती है थोड़ा बहुत, तो एक बार आप लोग इसको देख लेना अच्छे से। वैसे तो मैंने अपने हिसाब से पूरा एकदम अच्छे से सॉल्व किया है, कहीं भी गलती नहीं हुआ। ये थोड़ा मैं कहीं हो सकता है कुछ मान के दूसरा चलते हैं, लिख जाता है कुछ दूसरा, तो उसके लिए सॉरी। हम लोग अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो अगला प्रश्न आपका है, इसमें कहा गया है यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का घन नौ एम नौ एम प्लस वन या नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है। तो सेम उसी तरीके से इसको भी हल करना है, कुछ भी दिक्कत नहीं है इसमें। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र इसमें कहा है, तो सबसे पहले हम यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र लिख देते हैं, ठीक है। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का सूत्र होता है बी क्यू प्लस आर, इसको मैंने लिख लिया है। अब यहाँ पर आपको क्या चीज़ सिद्ध करना है, दर्शाना क्या है, यहाँ पर उसको भी लिख देना। दर्शाना है किसी धनात्मक पूर्णांक का घन, किसी धनात्मक पूर्णांक का घन जो है, किसी धनात्मक पूर्णांक का घन जो है किस रूप में, नौ एम कामा नौ एम प्लस नौ एम प्लस वन कामा नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है, का होता है। इस रूप में आपको दर्शाना है। तो कुछ भी नहीं है यहाँ पर। अगर देखो, अगर आप इससे इसकी तुलना करते हो इन तीनों समीकरण से, तो यहाँ पर देखो <clears throat> आर की जो मैक्सिमम वैल्यू है वो आप आठ से ज़्यादा नहीं लिख सकते हो, क्योंकि बी का मान तो आपको नौ प्राप्त हो रहा है ना, बी बराबर आपको क्या मिल रहा है, नौ मिल रहा है। तो आर का मान जो है सदैव इससे छोटा होता है बी वाले से, यानी शेषफल सदैव भागफल से छोटा होता है। तो यहाँ पर आर का जो मान आपको मिले, मिल, मिलेगा, यानी कि जो लेना है आपको कौन कौन सा लेना है, जीरो, एक, दो और डैश डैश आप और आगे तक भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। आ, आगे तक का मतलब कि सात तक आप लिख, हाँ सॉरी आठ तक आप लिख सकते हो, ठीक, क्योंकि बी, बी से छोटा ही रखना है आपको आर का मान, तो नौ तो नहीं ले सकते हो, लेकिन आठ तक तो आप लिख सकते हो ना। ये चीज़ आपका फाइनल हो चुका है, क्लियर हो चुका है। अब इसी रूप में इस वैल्यू को रखना है ला करके, तो पहला कंडीशन आप बनाइए। तो पहले कंडीशन में हम क्या कर देते हैं, ए बराबर बी की जगह पे और यहाँ पर यदि हम चाहें तो इसके जगह पे ऐसा भी हल कर सकते हैं बच्चों, हम नौ के जगह पे अगर तीन को मान के चलते हैं, अगर इसमें तीन का भाग कर देंगे तो तीन ही आएगा, तो तीन से डिवाइड करके हम यहाँ पर इसको भी ऐसा मतलब बी के जगह पे हम तीन भी रख करके चाहें तो इसको हल कर सकते हैं। और इस प्रकार अगर आप हल करते हैं तो आपका हल आसान भी रहेगा, इजी भी रहेगा, ठीक है। तो ऐसा ही हम लोग हल कर लेते हैं। तो अब हम लोग क्या कर देते हैं, बी के जगह पे तीन रखते हैं, तो यहाँ पर हमको मिलेगा थ्री क्यू, थ्री क्यू मिलेगा। उसके बाद प्लस में स्टूडेंट are की जगह पे हम अब पहले फर्स्ट कंडीशन में जीरो लेते हैं, तो यहाँ पर जीरो रख देते हैं, तो हमको क्या मिलेगा, ए बराबर ए बराबर थ्री क्यू में जीरो जुड़ेगा तो थ्री क्यू ही रहेगा। अब यहाँ पर हम क्या करना है, हमको इसको घन के रूप में लेकर आना है और घन के रूप में करके हमें इस रूप में इसको दिखाना है। तो हम क्या कर देते हैं, यहाँ पर दोनों पक्षों का आपकी बार घन कर देते हैं। तो यहाँ पर लिख लेते हैं दोनों पक्षों का का घन करने पर। देखो अभी तक आप लोग वर्ग कर रहे थे, लेकिन अब यहाँ पर आपको घन करना है, क्योंकि इसमें घन का बात कहा है। घन का मतलब होता है क्यूब, तो यहाँ पर आपकी बार आपकी क्यूब आपको लगाना है। तो ए क्यूब बराबर थ्री क्यू का होल क्यूब, ये हो जाएगा आपका। <clears throat> तो अब यहाँ पर इसको हम फैक्टर करेंगे तो ए क्यूब बराबर ये हो जाएगा, हमको मिलेगा तीन त्रिक्का नौ, नौ और फिर उसका गुणा करेंगे, तीन त्रिक्का नौ त्रिक सत्ताईस, यानी हमको यहाँ पर मिलेगा सत्ताईस क्यू का क्यूब मिलेगा, क्यू का क्यूब मिलेगा। अब यहाँ पर इसको क्या करना है, सत्ताईस क्यू क्यूब को ऐसा आप चाहें तो ऐसा भी लिख सकते हैं, सत्ताईस को ऐसा लिख सकते हैं, नौ यहाँ से कॉमन कर लीजिए और यहाँ पर थ्री क्यूब इसको लिखा जा सकता है। और जहाँ पर स्टूडेंट आपको जो है थ्री क्यू का क्यूब, इसको क्या मान के चलना है, थ्री क्यू के क्यूब को इसको यम के बराबर कोई पूर्णांक मान के चलना है, तभी आप उस रूप में इसको सिद्ध कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या करना है, थ्री क्यूब क्यूब के जगह पे थ्री क्यूब क्यूब के जगह पे यम रख लीजिए, तो ए क्यूब बराबर आपको क्या मिलेगा, नौ एम। तो देखो यहाँ पर स्टूडेंट आप आपसे जो चीज़ कहा था कि धनात्मक पूर्णांक, किसी पूर्णांक का, का घन, मतलब किसी भी पूर्णांक का घन, इसमें से हम हम कोई भी पूर्णांक जो रखे हैं इसका घन हमें नौ एम के रूप में मिल रहा है ना, यानी अगर हम जीरो पूर्णांक रख रहे हैं तो जीरो का घन जो है हमें नौ एम के रूप में मिल रहा है, तो हमें ये चीज़ मिल रहा है। अब हम दूसरा शर्त लगाते हैं, दूसरा शर्त, दूसरा शर्त हम दूसरे शर्त में हम लोग क्या कर लेते हैं, दूसरे शर्त में हम स्टूडेंट जो है आर का मान यहाँ पर देखो, पहले शर्त में जीरो रखे थे, आर बराबर क्या रखे थे, जीरो रखे थे रखे थे। अब हम दूसरे शर्त में क्या रखेंगे, एक रख लेते हैं। तो यहाँ पर हमको मिलेगा ए बराबर थ्री क्यू, देखो बी के जगह पे आपको तीन रखना है और क्यू के जगह पे क्यू ही रखना है, प्लस आर के जगह पे केवल क्या रखना है आपको, एक रखना है। तो यहाँ पर लिख लेना आर बराबर एक रखने पर, अब यहाँ पर हम क्या कर देते हैं, इसको हमें इस रूप में लाने के लिए हमें इसका क्या करना होगा, घन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं दोनों पक्षों का घन करने पर, दोनों पक्षों का घन करने पर। तो चलिए घन कर देते हैं। तो यहाँ पर ए क्यूब बराबर हमको मिलेगा थ्री क्यूब प्लस वन का होल क्यूब, ये चीज़ हमको मिलेगा। तो यहाँ से हम इसको फैक्टर कर देते हैं। तो ये हमारा अब की बार ए प्लस बी का होल क्यूब का सूत्र बन चुका है। तो मैं एक बार स्टूडेंट इसका भी फार्मूला आप सभी को दिखा देता हूँ, जैसे स्क्वायर वाला दिखाया था मैंने वैसे इसको भी दिखा देता हूँ। तो ए प्लस बी का होल क्यूब का जो फार्मूला बनता है वो A cube plus B cube plus three A B और ब्रैकेट में ए प्लस बी बनता है। तो इस फार्मूला को आप लोग नोट कर लेना, इसी फार्मूले पे हम लोग इसको तोड़ते हैं। तो इस फार्मूले पे जब हम इसको तोड़ेंगे तो यहाँ पर लिख सकते हैं थ्री क्यू का क्यूब, उसके बाद प्लस वन का क्यूब, उसके बाद प्लस में टू थ्री ए बी, तो थ्री गुणे ए के जगह पे थ्री क्यू और उसके बाद बी के जगह पे वन और ब्रैकेट में ए प्लस बी के जगह पे थ्री क्यू प्लस वन लिखना पड़ेगा। अब हम क्या कर देते हैं, इसको सही ढंग से लिखते हैं। तो तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, इसको क्या लिख सकते हैं, सत्ताईस क्यू का क्यूब, उसके बाद प्लस वन का क्यूब, मतलब अभी हम इसको रहने देते हैं यहीं पर, वन का क्यूब मतलब वन ही रहेगा, प्लस इसको क्या लिख सकते हैं, तीन त्रिक का नौ, क्या लिख सकते हैं इसको, तीन त्रिक का नौ क्यू और ब्रैकेट में थ्री क्यू प्लस का वन है आपका, प्लस का वन। अब हम क्या कर देते हैं, इसको गुणा कराएंगे और इसको इस तरफ लाएंगे। तो ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू का क्यूब प्लस यहाँ पर इसका हम गुणा करा लेते हैं और प्लस वन को हम लास्ट में लिख देते हैं। तो नौ त्रिक सत्ताईस क्यू सत्ताईस, नौ त्रिक सत्ताईस क्यू का क्यूब हो जाएगा, सॉरी स्क्वायर हो जाएगा। और ये आपका तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, और इसका भी गुणा इसमें कराएंगे तो ये हो जाएगा नौ एक नौ क्यू प्लस का नौ क्यू और प्लस का ये वन को हम लास्ट में लिख देते हैं, प्लस वन को हम लास्ट में लिख देते हैं। अब यहाँ से हम कॉमन कर लेते हैं, तो ए क्यूब बराबर यहाँ से हम स्टूडेंट क्या कॉमन कर लेते हैं, नौ कॉमन कर लेते हैं, क्योंकि आगे हमको नौ लेकर आना है। तो यहाँ पर नौ त्रिक सत्ताईस यानी तीन का क्यूब अंदर बचेगा, उसके बाद प्लस तीन त्रिक का सॉरी नौ त्रिक सत्ताईस तीन क्यू का स्क्वायर बचेगा, प्लस नौ कॉमन हुआ तो यहाँ पर केवल क्यू बचेगा, प्लस का वन है, प्लस का वन आपको लास्ट में लिख देना है। अब जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको क्या दिखाना है, जहाँ three Q इस cube plus three Q square है ये आपका, स्क्वायर प्लस का क्यू जो है ये क्या है आपका एक पूर्णांक है बराबर यम। इसको एक क्या मान के चलते हैं, एक पूर्णांक मान के चलते हैं। तो यहाँ पर हम ए क्यूब के बराबर यहाँ पर नौ, नौ की जगह पे नौ रहेगा और इस पूरे की जगह पे आपको क्या लिख देना है, इस पूरे की जगह पे आपको यम लिख देना है। एम प्लस का वन है तो प्लस का वन। अब देखो यहाँ पर स्टूडेंट धनात्मक पूर्णांक आर की जगह पे अगर हम एक रखते हैं तो थ्री क्यू प्लस वन का जो है घन जो है हमें नौ एम प्लस वन के रूप में मिल रहा है, नौ एम प्लस वन के रूप में मिल रहा है। तो ये चीज़ हमें, ये चीज़ भी हमारा सही हो गया। अब हम नौ एम प्लस आठ को लेकर आते हैं, इसको भी सिद्ध करके लाएंगे, इसको भी हम दिखाएंगे। तो देखो आपने क्या किया, जीरो भी रखा, एक भी रखा, अब हम क्या करते हैं दो रखते हैं। तो यहाँ पर दो रखेंगे तो ये हमारा जो है तीसरा कंडीशन बन रहा है। तो यहाँ पर हम तीसरा कंडीशन इसको दर्शा देते हैं। तो हमको क्या मिलेगा, उस फार्मूले में रखेंगे ए बराबर तो थ्री क्यू बी के जगह पे थ्री और क्यू के जगह पे क्यू रहेगा, प्लस आर के जगह पे आपकी क्या रख रहे हैं, दो रख रहे हैं। ठीक, तो यहाँ पर लिख लेना आर बराबर दो रखने पर, रखने पर इस प्रकार से इसको रख लेते हैं। <clears throat> तो चलो अब यहाँ पर भी हमको इसका, इसका भी घन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिख लेते हैं दोनों पक्षों का घन करने पर, दोनों पक्षों का घन करने पर, तो घन करते हैं तो ए क्यूब बराबर थ्री क्यू प्लस टू का होल क्यूब ये आपको मिलेगा। तो इसको तोड़िए अब उसी रूप में। फार्मूला तो हमने अभी आपको बता ही दिया है कि फार्मूला यहाँ पर आपका A cube plus B cube plus three A B bracket में ए प्लस बी होता है। तो इसको तोड़ते हैं तो ए क्यूब बराबर थ्री क्यू का होल क्यूब, उसके बाद प्लस टू का क्यूब, उसके बाद प्लस थ्री ए बी, तो थ्री गुणे ए के जगह पे थ्री क्यू और बी के जगह पे टू है और ब्रैकेट में ए प्लस बी यानी कि थ्री क्यू प्लस टू ये हो जाएगा। तो ए क्यूब बराबर यहाँ पर इसको कैसा लिख सकते हैं, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस, इसको कैसा लिख सकते हैं सत्ताईस, ये हो जाएगा सत्ताईस क्यू का क्यूब प्लस ये दो दूना चार दूना आठ हो जाएगा, प्लस ये हो जाएगा तीन दूना छः त्रिक अट्ठारह या तीन त्रिक का नौ दूना अट्ठारह ऐसा भी कह सकते हैं, अट्ठारह क्यू और ब्रैकेट में थ्री क्यू प्लस टू ये इस रूप में आ जाएगा। तो यहाँ से मिलेगा ए क्यूब बराबर सत्ताईस क्यू का क्यूब प्लस यहाँ पर इसको हम इस तरफ ले आते हैं, आठ को इस तरफ कर देते हैं, तो आठ अट्ठारह दूना छत्तीस, अट्ठारह तीन चौवन हो जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा चौवन क्यू का स्क्वायर, उसके बाद प्लस अट्ठारह दूना छत्तीस क्यू और प्लस का आठ हम इस तरफ ले आते हैं।
अब यहाँ पर क्या करते हैं, कॉमन कर लेते हैं। तो ए क्यूब बराबर स्टूडेंट यहाँ पर अगर हम नौ कॉमन कर लेते हैं तो नौ तिरिक सत्ताईस, यानी कि यहाँ पर तो आपका तीन क्यू का क्यूब हो जाएगा प्लस नौ छक चौवन, तो यहाँ पर तो आपका तीन नौ तिरिक सत्ताईस हो जाएगा, यहाँ पर छः क्यू स्क्वायर हो जाएगा और प्लस यहाँ पर नौ नौ तिरिक सत नौ चौक छत्तीस, यहाँ पर आपका फोर क्यू हो जाएगा और प्लस का आठ बाहर है तो बाहर कर देते हैं। अब इस पूरे के जगह पे वही हम पूर्णांक मान के चलते हैं, जहाँ पर थ्री क्यू का cube plus six Q square plus four Q, इसके बराबर क्या मान लेते हैं यम, और ये क्या है एक पूर्णांक है, पूर्णांक है जहाँ पर इसको मान लेते हैं, ठीक। तो इस पूरे की जगह पे हम क्या कर सकते हैं, इस यम को रख सकते हैं। तो ए क्यूब बराबर हमको मिलेगा नौ एम प्लस का आठ, नौ एम प्लस आठ। तो अब देखो यहाँ पर धनात्मक पूर्णांक आर का मान आर बराबर दो रखने पर भी आपका नौ एम प्लस आठ के रूप में ये चीज़ आपको मिल रहा है ना, ये चीज़ आपका मिल गया है। तो अब आप लास्ट में यही चीज़ यहाँ पर लिख दो, तो लास्ट में यही चीज़ आप लिख देना यहाँ पर। देखो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ जिस जिस रूप में चाहिए था आपको, इस रूप में चाहिए था धनात्मक पूर्णांक का वर्ग और इस रूप में चाहिए था, तो तीनों रूप में आ चुका है। देखो यहाँ पर ये भी हमारा आ चुका है और ये भी हमारा आ चुका है और ये भी हमारा आ चुका है। तो लास्ट में हम लोग लिख देंगे अतः, अतः धनात्मक पूर्णांक का घन, धनात्मक पूर्णांक का घन किस रूप में, नौ एम कामा नौ एम प्लस वन कामा नौ एम प्लस आठ के रूप का होता है, के रूप का होता है। तो इस प्रकार आपको लास्ट में लिख देना है। एक बार आप इस प्रश्न को ज़रूर देख लें अच्छे से, दिमाग में बैठा लेना और अच्छे से सॉल्व कर लेना आप सभी लोग, ठीक है। इतना आसान कोई भी आपको नहीं बताएगा, पूरे यूट्यूब पे देख लेना, ढूंढ लेना। इसलिए मैं कह रहा हूँ बार बार एक बार इस वीडियो को देख लेना, एक बार में नहीं समझ में आ रहा है तो कम से कम वीडियो को दो बार ज़रूर देखें आप सभी लोग, ठीक है। पूरा प्रश्न आपको समझ में आ जाएगा। अब हम लोग चलते हैं लास्ट प्रश्न पे। तो लास्ट प्रश्न हम लोग का ये है। तो देखो इस प्रश्न में कहा है कि दर्शाइए कि n comma n plus four comma n plus आठ कामा एन प्लस बारह और एन प्लस सोलह में से एक और केवल एक ही पाँच से विभाज्य है, जहाँ एन कोई धनात्मक पूर्णांक है। इसका मतलब ये कह रहा है कि अगर हम यहाँ पर इसके द्वारा, हाँ देखो जो जो कहा है n, n plus four, n plus eight, n plus बारह, एन प्लस सोलह, तो यहाँ पर हमने पूरा लिख लिया है। अब ये कह रहा है कि एन कोई धनात्मक पूर्णांक है, तो यहाँ पर एन के बराबर यदि हम कोई पूर्णांक मान के चलते हैं इस प्रकार से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ ऐसे, और इसमें से हम पूरा मान रख के अगर नोट कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, तो इसमें कह रहा है कि जो संख्या आप ये इसमें से प्राप्त हो रहा है वो केवल एक बार ही एक मतलब एक लाइन में केवल एक ही संख्या पाँच से विभाज्य होनी चाहिए। जैसे यहाँ पर अगर देखो हम एन के जगह पे एक रख लेते हैं, एन बराबर एक रखते हैं, और इस वाले में भी एन एन बराबर एक रखेंगे तो चार एक पाँच हो जाएगा, तो यहाँ पर पाँच मिलेगा। और इस वाले में भी एन बराबर एक रखेंगे तो मतलब आठ और प्लस एक हो जाएगा तो यहाँ पर नौ हो जाएगा। और इस वाले में भी एन के जगह पे एक रख लेते हैं तो यहाँ पर बारह एक तेरह हो जाएगा। और इस वाले में रखते हैं एन की जगह पे एक, तो एन के जगह पर वन, वन प्लस सोलह हो जाएगा तो सोलह एक सत्रह हो जाएगा। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर इस लाइन में केवल पाँच से कौन सी संख्या विभाज्य मिल, एक संख्या केवल विभाज्य मिल रहा है। पाँच से केवल एक ही, एक बार में एक ही संख्या विभाज्य होनी चाहिए। तो पाँच में इस लाइन में केवल यही पाँच आपका एक बार पाँच से विभाज्य मिल रहा है, यही संख्या आपका पाँच से विभाज्य है। इसी प्रकार अब दूसरे लाइन में चलते हैं, एन बराबर अब की बार हम यदि दो रखते हैं तो एन, एन बराबर दो रखेंगे और यहाँ पर जब दो रखेंगे तो दो प्लस दो प्लस चार तो ये आपका छः हो जाएगा। और यहाँ पर भी दो रखेंगे तो आठ दो दस हो जाएगा, यहाँ पे भी दो रखेंगे तो चौदह हो जाएगा, और यहाँ पर भी दो रखेंगे तो सोलह और दो अट्ठारह हो जाएगा। अब इस लाइन में देखो कि कौन सी संख्या एक ही बार में पाँच से विभाज्य है, तो एक बार में केवल पाँच से ये संख्या विभाज्य मिले तो पाँच दूना दस, यानी दस ही एक लाइन में केवल एक ही संख्या पाँच से विभाज्य मिलना चाहिए। तो इस लाइन में केवल हमें यही एक संख्या पाँच से बाकी पाँच और कोई भी पाँच से विभाज्य नहीं मिल रहा है, ना तो दो होगा, ना तो छः होगा, ना तो ना तो चौदह होगा, ना तो अट्ठारह, केवल दस हो रहा है। तो एक लाइन में केवल एक ही संख्या हमको पाँच से विभाजित मिल रहा है। उसके बाद एन बराबर तीन रखते हैं, तो यहाँ पर तीन रखते हैं तो अब की बार इसमें जब तीन रखेंगे तो चार तीन सात हो जाएगा, इसमें रखेंगे तो आठ तीन ग्यारह हो जाएगा, इसमें रखेंगे तो बारह तीन पंद्रह हो जाएगा, इसमें रखेंगे तो सोलह तीन उन्नीस हो जाएगा। तो अब देखो इसमें एक बार में केवल एक संख्या विभाज्य हो रही पाँच से, तो इस लाइन में सिर्फ एक ही संख्या ये पंद्रह ही पाँच से विभाज्य मिल रहा है, पंद्रह ही पाँच से विभाज्य मिल रहा है। तो इस लाइन में भी केवल एक बार में एक ही संख्या पाँच से विभाजित मिल रहा है, केवल पंद्रह मिल रहा है। इस प्रकार अब हम जो है पूरा ऐसे बना लेते हैं और आपको लास्ट में समझा देते हैं। तो देखो यहाँ पर मैंने पूरा संख्या बना लिया है। अब देखो हम केवल एक लाइन में हमें केवल एक ही बार एक संख्या पाँच से विभाज्य मिलना चाहिए। अगर इस लाइन में आते हैं तो देखो यहाँ पर हमें केवल बीस पाँच से विभाज्य मिल रहा है और कोई भी संख्या हमको पाँच से विभाज्य नहीं मिल रहा है। इस लाइन में आते हैं तो इस लाइन में हमको केवल यहाँ पर पाँच पाँच से विभाज्य मिल रहा है, तो इस लाइन में भी केवल हमें एक ही संख्या पाँच से विभाज्य मिल रहा है। यहाँ पर जाते हैं इस वाले लाइन में तो यहाँ पर भी केवल हमको एक संख्या पाँच से विभाजित मिलती है। इस लाइन में आते हैं तो यहाँ पर पाँच से हमको एक लाइन में केवल एक ही बार पाँच से संख्या विभाजित मिलना चाहिए। और यहाँ पर भी आते हैं तो पाँच चौका बीस यहाँ पर, यानी कि अगर हम एन का कोई भी मान रखते हैं तो हमें केवल एक बार एक लाइन में एक बार में एक ही संख्या पाँच से विभाज्य मिलना चाहिए। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर इसको सॉल्व करना है और इस इस प्रकार से सॉल्व करने के बाद आपको जो है क्या करना है, लास्ट में ये चीज़ लिख देना है यहाँ पर।
कि एन का मान कुछ भी होने पर, एन का मान कुछ भी होने पर, कुछ भी होने पर, होने पर एक बार में, एक बार में केवल एक ही संख्या, एक ही संख्या पाँच से डिवाइड हो रहा है, पाँच से विभाजित मिल रहा है, विभाजित मिल रहा है। इस प्रकार इसको सॉल्व करना है। तो स्टूडेंट आज के वीडियो में इतना ही। मैंने पूरा क्वेश्चन आपको एक एक करके सॉल्व करके दिखाया है। अगर आप सभी लोग को वीडियो से कुछ भी हेल्प मिलता है तो वीडियो को लाइक करना और अपने फ्रेंड को भी बताना कि इस चैनल पर चित्रा प्रकाशन का मैथ स्टार्ट हो चुका है और सभी बच्चे चैनल को आकर के सब्सक्राइब करें और पढ़ाई कंटिन्यू कर लें, क्योंकि अभी स्टूडेंट छुट्टी चल रहा है तो अभी आप जितना अच्छे से पढ़ाई कर लेंगे उतना अच्छा से जब आपका स्कूल कॉलेज चालू हो जाएगा तब नहीं कर पाएंगे, क्योंकि उस समय आपका कई सब्जेक्ट पढ़ना रहेगा तो उस समय आपको दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए अभी छुट्टी चल रहा है, अभी आप लोग पढ़ाई अच्छे से करें। तो आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं किसी एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।